virat Kohli के नाम है एक ऐसा रिकॉर्ड जिसे 13 सालों से कोई नहीं पाया तोड़, और मैं तो बोलता हूं उसे कोई तोड़ भी नहीं पाएगा। विराट कोहली के नाम एक ऐसा रिकॉर्ड दर्ज है जिस रिकॉर्ड को 13 सालों से तो कोई नहीं तोड़ पाया अभी तक। अब आगे भी मुझे उम्मीद है कि शायद कोई नहीं तोड़ पाएगा, क्योंकि जिस तरीके का ये रिकॉर्ड है, ऐसे कारनामे क्रिकेट जगत में बहुत कम होते हैं। मैं तो बोलता हूं कि होते ही नहीं है जिस तरीके का कारनामा विराट कोहली ने करके दिखाया है। दरअसल विराट कोहली के इस कारनामे की कहानी बड़ी पुरानी है और बड़ी हैरान करने वाली है। जो काम विराट कोहली ने इस मैच में किया था वो कारनामा पिछले 13 सालों से कोई गेंदबाज नहीं कर पाया। अब आप बोलेंगे कि भैया विराट कोहली तो बल्लेबाज है, गेंदबाजी का कौन सा कारनामा विराट कोहली ने कर दिया? तो जनाब विराट कोहली ने बल्ले से तो बहुत रिकॉर्ड बनाए हैं, अनोखे रिकॉर्ड बनाए, कमाल का परफॉर्मेंस करके दिखाया है। विराट कोहली के नाम एक रिकॉर्ड गेंदबाजी में भी दर्ज है और ऐसा दर्ज है जिसे 13 सालों से कोई नहीं तोड़ पाया है। कमाल का रिकॉर्ड है विराट कोहली के नाम और बहुत बेहतर रिकॉर्ड विराट कोहली ने बनाया था। दरअसल ये साल 2011 की बात है। बहुत मतलब इंडिया और इंग्लैंड का मुकाबला चल रहा था। इंडिया और उस वक्त महेंद्र सिंह धोनी कप्तान हुआ करते थे। विराट कोहली क्रिकेट जगत में नया नया चेहरा थे, नया रिकॉर्ड बना रहे थे, नए नए आयाम तय कर रहे थे। महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी में इंग्लैंड के दौरे पर भारतीय टीम थी। केविन पीटरसन उस वक्त बड़ा नाम हुआ करते थे। विराट कोहली केविन पीटरसन को आउट करने के लिए एक प्लान बनाना पड़ता था। तो महेंद्र सिंह धोनी ने क्या किया, वनडे मुकाबले में केविन पीटरसन को आउट करने के लिए विराट कोहली को गेंदबाजी पर लगा दिया। अब भैया विराट कोहली तो गेंदबाज थे नहीं, लेकिन और केविन पीटरसन उस वक्त बड़ा नाम हुआ करते थे, तो विराट कोहली को गेंदबाजी थमा दी गई। 8वें ओवर में विराट कोहली को गेंदबाजी के तौर पर लगा दिया गया। विराट कोहली भी बड़े चालाक थे, बड़े एकदम शातिर दिमाग विराट कोहली ने भी लगाया केविन पीटरसन को आउट करने के लिए, और विराट कोहली ने केविन पीटरसन के लेग स्टंप पर गेंद कर दी। अब केविन पीटरसन उसको फ्लिक करने की कोशिश कर रहे थे और जैसे ही केविन पीटरसन उस गेंद को फ्लिक करने की कोशिश कर रहे थे, वो अपना पैर क्रीज के आगे ले गए और जैसे ही क्रीज के आगे गया उनका पैर लेग स्टंप के बाहर, धोनी ने स्टंप कर दिया। आप देख सकते हैं इस तस्वीर को किस तरीके से केविन पीटरसन का पैर क्रीज से आगे है और धोनी ने उनको सीधा स्टंप कर दिया। तो जाहिर तौर पर जैसे ही ये आउट हुआ, केविन पीटरसन का विकेट मिल गया विराट कोहली को, लेकिन ये विकेट वाइड गेंद पर मिला था क्योंकि अंपायर ने सीधा वाइड बॉल का जो था वो इशारा कर दिया और वाइड बॉल का इशारा करते ही ये एक रिकॉर्ड विराट कोहली के नाम दर्ज हो गया कि अपनी पहली ही गेंद पर विकेट लेने का रिकॉर्ड, और वो भी वाइड, मतलब बिना किसी गेंद के विकेट लेने का कारनामा पिछले 13 साल में केवल विराट कोहली कर पाए हैं, क्योंकि ये पहली बॉल जो थी वो वाइड थी और केविन पीटरसन का विकेट मिल गया। अब वाइड बॉल पर अगर स्टंप हो जाता है तो क्रिकेट के नियम के हिसाब से आप भी जानते हैं वो विकेट मिलता है। तो वही कारनामा हुआ कि वाइड बॉल पर विकेट लेने वाले, मतलब बिना किसी गेंद के विकेट लेने वाले विराट कोहली पिछले 13 साल से इकलौते खिलाड़ी हैं। ये रिकॉर्ड अभी तक टूटा नहीं है जाहिर तौर पर, क्योंकि बड़े कम मौके ऐसे होते हैं जब ऐसा कारनामा होता है। तो विराट कोहली के नाम ये ऐसा रिकॉर्ड दर्ज है जो अभी तक टूटा नहीं है पिछले 13 सालों से। अब देखते हैं कि ये रिकॉर्ड कब टूटता है, कौन तोड़ता है, किस टीम के खिलाफ होता है ये कारनामा। लेकिन पिछले 13 सालों से तो ये रिकॉर्ड विराट कोहली का अमर है। और गेंदबाजी के तौर पर यह रिकॉर्ड है, क्योंकि बल्लेबाजी में तो विराट ने बहुत सारे रिकॉर्ड बनाए हैं, लेकिन गेंदबाजी के तौर पर यह कारनामा विराट कोहली का क्रिकेट के इतिहास में अमर हो गया। आपका विराट कोहली के इस रिकॉर्ड पर क्या कहना है कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा क्योंकि अपडेट मिलते रहेंगे। Thank you very much.